नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की Video में आप जानेंगे कि आखिरकार BSF का गठन क्यों किया गया, BSF के गठन करने के पीछे क्या वो उस समय के तत्कालीन कारण थे। इसके अलावा हम ये भी समझेंगे कि BSF का इंटरनल स्ट्रक्चर आखिरकार क्या है, किस तरह से उसको रेगुलेट किया जाता है। इसके अलावा हम ये भी समझेंगे कि BSF के उद्देश्य क्या क्या हैं। तो दोस्तों Video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप Video पर अंत तक बने रहें। तो चलिए दोस्तों आज की Video को हम शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिरकार BSF है क्या। तो दोस्तों BSF हमारे सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस का एक भाग है। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के अंतर्गत सात फोर्सेस आती हैं, जिसमें Assam rifles, border security force यानी कि BSF जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं। इसके अलावा सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, एनएसजी और एसएसबी, ये सात यहाँ पर हमारी पुलिस फोर्सेस सेंट्रल लेवल पर तैनात की गई हैं। तो दोस्तों इन्हीं का एक भाग है BSF, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आप समझते हैं कि BSF का गठन आखिरकार क्यों किया गया। तो दोस्तों BSF के गठन के पीछे महत्वपूर्ण कारण यह था कि जब हम लोग आज़ाद हुए तो उस समय पे जो हमारी सीमाओं की जो सुरक्षा थी उसकी जिम्मेदारी जो सीमा से लगे हुए राज्य होते थे उनकी स्थानीय पुलिस करती थी। तो दोस्तों यहाँ पर एक घटना हुई 9 अप्रैल 1965 को, जिसमें पाकिस्तान ने अपना एग्रेशन दिखाते हुए सरदार पोस्ट, छारबेट और बेरियाबेट के जगहों पर हमला किया और यहाँ पर देखा गया कि जो स्थानीय पुलिस थी वो कहीं ना कहीं अक्षम साबित हुई, वो उस एग्रेशन का सामना करने में कहीं ना कहीं विफल हुई और उनके बीच आपस में जो कोऑर्डिनेशन था वो भी बहुत कम था। तो इसी को ध्यान में रखते हुए बाद में ये निर्णय लिया गया। हालांकि इस युद्ध में हमने बाद में विजय प्राप्त करी, वो 1965 के वॉर के बारे में कभी हम अलग बात कर लेंगे। तो दोस्तों इसके बाद हमने ज़रूरत महसूस की कि हमें एक सीमाओं की सुरक्षा के लिए एक डेडिकेटेड फोर्स का निर्माण करना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि हम सीमाओं की सुरक्षा में एक इंटीग्रेशन को देख पाएँ, एक समन्वय को देख पाएँ। अगर हमारी फोर्सेस गुजरात के क्षेत्र में लगी हों, चाहे वो राजस्थान में, चाहे पंजाब में, कहीं भी सीमावर्ती क्षेत्रों में डिप्लॉयड हों या फिर बांग्लादेश की सीमा पे कहीं भी लगी, उनके बीच में आपस में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। तो दोस्तों इसी को ध्यान में रखते हुए 1 दिसंबर 1965 को BSF का गठन किया गया। उस समय BSF में 25 बटालियन थी, लेकिन आज के समय में हम बात करें तो आज BSF के अंतर्गत 186 बटालियंस हैं। बटालियन आखिरकार क्या होती है? तो दोस्तों बटालियन जो फोर्सेस की एक टुकड़ी होती है जिसमें एक सीमित मात्रा में वहाँ पर, जैसे मान लीजिए 300 से लगभग 1000 के बीच में वहाँ पर सिपाही होते हैं। वर्तमान में बात करें तो लगभग 1100 के आसपास एक बटालियन में सिपाही यहाँ पर होते हैं। तो उस समय पे लगभग 25 बटालियन के साथ BSF को यहाँ पर गठन किया गया। तो दोस्तों इसके बाद ही हमारी सीमा सुरक्षा में बहुत ज़्यादा बदलाव आया। हमारी सीमाओं की सुरक्षा कहीं ना कहीं पहले से बहुत ज़्यादा अच्छी हुई। हालांकि आज के समय में तो BSF बहुत ही अत्याधुनिक तकनीकों से लैस है, BSF क्या क्या इक्विपमेंट्स यूज़ करती है, क्या क्या उसके पास टेक्नोलॉजी है, इसके लिए हम एक सेपरेट Video में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों 1971 में जो भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था उसमें भी BSF ने उन क्षेत्रों में अपना बहुत महत्वपूर्ण योगदान निभाया जिसमें हमारी रेगुलर फोर्सेस की डिप्लॉयमेंट कम थी। तो दोस्तों इसके अलावा लोंगेवाला की लड़ाई आपने सुनी होगी, उसमें भी BSF ने अपना महत्वपूर्ण योगदान निभाया। इसके अलावा दोस्तों BSF ने बांग्लादेश की आज़ादी में भी महत्वपूर्ण योगदान निभाया और इसके लिए दोस्तों BSF की इंदिरा गांधी और शेख मुजीबुर रहमान द्वारा बहुत ही ज़्यादा सराहना की गई थी। तो दोस्तों ये हमने समझा कि आखिरकार BSF का गठन क्यों हुआ और उसके आने से हमारे लिए क्या बेनिफिट्स हुए। तो दोस्तों इसके बाद हम समझ लेते हैं कि आखिरकार BSF का मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, कौन उसके प्रमुख होते हैं, किस तरह से उसका स्ट्रक्चर बनाया गया है जिससे कि हमारी सीमाओं की सुरक्षा बेहतर तरीके से हो सके। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें तो BSF के हेड आखिरकार कौन होते हैं। तो BSF के हेड को कहा जाता है डायरेक्टर जनरल, जो कि आईपीएस यानी कि भारतीय पुलिस सेवा से चयनित किए जाते हैं। सीनियर मोस्ट आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं उनको इनका डायरेक्टर जनरल बनाया जाता है। इस समय जो हमारे वर्तमान में डायरेक्टर जनरल हैं वो है पंकज कुमार सिंह। तो दोस्तों डायरेक्टर जनरल का जो हेडक्वार्टर होता है वो होता है दिल्ली में। दोस्तों डायरेक्टर जनरल के अलावा दो स्पेशल डायरेक्टर जनरल के भी हेडक्वार्टर हैं, जो कि ईस्टर्न कमांड जिसे कोलकाता में स्थापित किया गया है, इसके अलावा वेस्टर्न कमांड जो चंडीगढ़ में स्थापित किया जाता है। तो दोस्तों इसके अलावा दिल्ली के हेडक्वार्टर के अलावा यहाँ पर स्पेशल डायरेक्टर जनरल हेडक्वार्टर बनाए गए हैं, क्योंकि जो BSF है वो पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों की सीमाओं पर हमारी रक्षा करती है। यानी कि जो BSF की डिप्लॉयमेंट है वो पाकिस्तान की सीमा पर और इसके अलावा बांग्लादेश से लगी हुई सीमा पर अपनी सर्विसेज देती है, यानी कि यहाँ पर तैनात रहती है। तो दोस्तों दिल्ली में यहाँ पर डायरेक्टर जनरल का हेडक्वार्टर है। इसके अलावा दो ईस्टर्न कमांड और वेस्टर्न कमांड पे स्पेशल डायरेक्टर जनरल के हेडक्वार्टर हैं। इसके अलावा दोस्तों अब डायरेक्टर तो दोस्तों स्पेशल डायरेक्टर जनरल के हेडक्वार्टर के बाद आते हैं एफएचक्यू यानी कि फ्रंटियर हेडक्वार्टर, और इनके हेड होते हैं आईजी। ये भी एक भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी होते हैं। इसके अलावा हम देखें तो फ्रंटियर हेडक्वार्टर के बाद सेक्टर हेडक्वार्टर बनाए गए हैं और सेक्टर हेडक्वार्टर के हेड होते हैं डीआईजी। और दोस्तों ये जो सेंट्रल हेडक्वार्टर है इनके अंतर्गत लगभग चार से पाँच बटालियंस होती हैं और प्रत्येक बटालियन में लगभग ग्यारह सौ के आसपास सिपाही होते हैं और प्रत्येक बटालियन के पास अपनी air wing, water wing and artillery wing वहां पर तैनात रहती है। दोस्तों BSF एकमात्र ऐसा सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है जिसके पास अपनी सेपरेट एयर विंग है, वाटर विंग है, इसके अलावा आर्टिलरी विंग है। यानी कि बहुत ही सक्षम हमारी BSF को बनाया गया है जिससे सीमाओं की सुरक्षा में किसी तरह की कोई कमी ना रहे। दोस्तों यहाँ पर मैं बहुत गर्व के साथ आपको बताना चाहूँगा कि पूरे विश्व में सीमा सुरक्षा के मामले में भारत का जो BSF है वो सबसे बड़ा सीमा सुरक्षा बल है। इसके अंतर्गत मैं बात करूँ तो एक सौ छियासी लगभग बटालियंस हैं जिसमें 2.7 लाख लगभग दो लाख सत्तर हज़ार सिपाही तैनात हैं। और दोस्तों इसके साथ ही सीमा सुरक्षा बल के मामले में पूरे विश्व में सबसे बड़ा सीमा सुरक्षा बल BSF आता है।
तो दोस्तों इसके बाद हम समझेंगे कि BSF का आखिरकार उद्देश्य क्या होता है और किस तरह से BSF यहाँ पर कार्य करती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करें तो ड्यूरिंग पीस टाइम यानी कि शांति काल के दौरान BSF का कार्य रहता है बॉर्डर गार्ड एंड सिक्योरिटी, यानी कि बॉर्डर की आप रक्षा कीजिए और उसकी निगरानी कीजिए। इसके अलावा प्रिवेंशन ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स, यानी कि जो ट्रांस बॉर्डर यानी कि सीमा पर जो क्राइम्स वगैरह हो रहे हैं उनका आप निदान कीजिए, उन पर यहाँ पर रोक लगाइए। इसके अलावा prevention of smuggling any other illegal activities on the border, यानी कि स्मगलिंग वगैरह की यानी तस्करी की जो भी घटनाएँ हो रही हैं, इसके अलावा जो भी गैर कानूनी गतिविधियां बॉर्डर क्षेत्र में हो रही हैं उन पे आप रोक लगाइए और उनके पर कार्रवाई करना, ये BSF का यहाँ पर रोल रहता है। इसके अलावा एंटी इन्फिल्ट्रेशन ड्यूटीज़ यानी कि घुसपैठ वगैरह ना हो पाए, इस पे भी BSF को ध्यान रखना होता है। इसके अलावा कलेक्शन ट्रांस बॉर्डर इंटेलिजेंस यानी कि बॉर्डर क्षेत्र की इंटेलिजेंस यानी कि जानकारियों को प्राप्त करना और उनको हेडक्वार्टर में यानी कि जहाँ भी ज़रूरत हो उनको साझा करना। To promote a sense of security among the people living in border area, यानी कि बॉर्डर के क्षेत्र में जो लोग रह रहे हैं उनको सुरक्षा प्रदान करना और उनके हर तरह से देखभाल रखना, ये BSF का यहाँ पर रोल रहता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें ड्यूरिंग वॉर टाइम यानी कि वॉर के दौरान आखिर जब युद्ध हो रहा है उस दौरान BSF का रोल क्या है। तो दोस्तों ड्यूरिंग वॉर टाइम क्या रहता है कि सेना जो रहती है वो होती है आगे और BSF को रखा जाता है पीछे। तो इसको ये जिम्मेदारी दी जाती है कि आप सेना के पीछे रहकर जो क्षेत्र आपको दिया गया है उस पर आप अपनी पोजीशन को होल्ड रखिए। जिन क्षेत्रों पे आर्मी कंट्रोल यानी कि भारत की सेना द्वारा एनिमी के अगर किसी क्षेत्र को अधिग्रहित कर लिया गया है तो उस क्षेत्र पर लॉ एंड ऑर्डर को यहाँ पर स्टेब्लिश करना। इसके अलावा acting as guide to the army in border areas यानी कि बॉर्डर एरिया में आर्मी को यहाँ पर आप गाइड के रूप में कार्य करिए, क्योंकि जो BSF की तैनाती रहती है वो बॉर्डर के क्षेत्र में रहती है तो वो उस क्षेत्र से बहुत ज़्यादा वाकिफ़ होते हैं। तो उन आर्मी उस क्षेत्र में जब जाती है तो उसके लिए कहीं ना कहीं वो क्षेत्र नया होता है, तो इसीलिए BSF को वहाँ पर जिम्मेदारी दी जाती है कि वो आप आर्मी को वहाँ पर गाइड करें। इसके अलावा रेफ्यूजीज़ वगैरह को कंट्रोल करने के लिए भी BSF का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर हम देखें performing special task connected with intelligence including cross border raids, यानी कि अगर आपको बॉर्डर के क्षेत्र में रेड करनी है तो उसमें आप इंटेलिजेंस वहाँ पर प्रदान करें। इसके अलावा वहाँ पर स्पेशल टास्क वगैरह भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से ड्यूरिंग पीस टाइम यानी शांति काल के दौरान और युद्ध काल के दौरान BSF अपना महत्वपूर्ण योगदान निभाती है। दोस्तों BSF ने आज तक भारत में हुए बहुत सारे मिशंस में अपना योगदान दिया है, उनको हम किसी एक डेडिकेटेड Video में समझेंगे। इसके अलावा दोस्तों हम देखते हैं कि BSF के पास एक स्पेशल डिटैचमेंट भी है जिसमें क्रीक क्रोकोडाइल, ये यहाँ की कमांडो फोर्सेस होती है, यानी कि BSF के अंतर्गत अगर क्विक रिस्पॉन्स चाहिए होता है तो इन क्रीक क्रोकोडाइल को, जो कि BSF के सिपाही होते हैं जो स्पेशली ट्रेंड किए जाते हैं फॉर कमांडो ट्रेनिंग, इनको दी जाती है। तो दोस्तों ये क्विक रिस्पॉन्स के लिए यहाँ पर इनको तैनात किया जा सकता है। इसके इसके अलावा दोस्तों BSF के पास कैमल कंटेंजेंट भी है, जिसमें ऊँट पर सिपाही सवार रहते हैं और इनके द्वारा दुर्गम परिस्थितियों में जैसे रेगिस्तान वगैरह के क्षेत्र में यहाँ पर इसकी तैनाती रहती है। तो दोस्तों इस तरह से हमने समझा कि आखिरकार BSF का गठन क्यों किया गया, BSF का आखिरकार स्ट्रक्चर क्या है, BSF के उद्देश्य क्या है और स्पेशल डिटैचमेंट्स के बारे में जाना। आने वाली वीडियोस में हम समझेंगे कि BSF कौन से इक्विपमेंट्स का उपयोग करता है, इसके अलावा BSF के पास कौन सी अत्यधिक टेक्नोलॉजीज हैं जिनसे BSF ने सीमा सुरक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण अपना योगदान दिया है। इसके अलावा दोस्तों आने वाली वीडियोस में आपको इसी तरह इंटरेस्टिंग टॉपिक्स मिलते रहेंगे। तो दोस्तों Video को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।